प्रिय छात्रों, आज हम अध्याय दो के अंतर्गत जो आपकी एनसीईआरटी बुक में कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं तो इनको हम आज नोट्स के साथ में समझेंगे। तो कोई भी क्वेश्चन होगा तो सबसे पहले तो मैं आपको समझाऊंगा और उसके बाद उसके नोट्स कैसे बनाने हैं तो मैं अपने नोट्स आपको दिखाऊंगा। तो आप चाहें तो वही लिख सकते हैं अपने नोट्स में, या फिर आप खुद से भी नोट्स बना सकते हैं, क्योंकि हम लोग जो भी समझेंगे कोशिश करेंगे कि यहीं पे याद हो जाए, क्योंकि टाइम बहुत कम रहता है। इसलिए कोशिश यही रहेगी कि आप जो वीडियो लेक्चर है उसको देखते ही उस चीज़ को इतने अच्छे से समझ पाएँ कि डायरेक्ट याद हो जाए, और फिर खुद के नोट्स भी बना सकते हो। देखो, नोट्स बनाना क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यदि आप नोट्स नहीं बनाओगे तो आप वीडियो एक के बाद एक के बाद एक देखते जाओगे, लेकिन आपको कुछ फ़ायदा नहीं होगा। और जब परीक्षा आएगी तो आपको, आप परीक्षा के टाइम पर कितने सारे वीडियोस देखोगे, ज़्यादा नहीं देख सकते हो। इसलिए नोट्स रहेंगे तो सीधा नोट्स पढ़ लोगे तो आपको एक अंदाज़ा लगेगा कि हाँ, यहाँ पे मैंने ये समझा था, यहाँ पे ये समझा था। तो हम लोग चित्र के माध्यम से जो साइंस है उसको फटाफट के अंदाज में कवर करेंगे, जिसमें आपका टाइम वेस्ट भी ना हो और आप जो इम्पोर्टेंट है आपके लिए वही केवल हम लोग यहाँ पे पढ़ पाएँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, हालांकि ये हमारी सीरीज का तो आठवां, नौवां और दसवां क्वेश्चन, यानी कि तीन क्वेश्चन यहाँ पे कवर करेंगे हमारी सीरीज के, आठवां, नौवां और दसवां। लेकिन जो एनसीईआरटी में इसके नंबर दिए गए हैं वन टू थ्री, तो हमारा क्रम अलग चल रहा है। हम लोग बेसिक भी पढ़ रहे हैं, साथ में एनसीईआरटी के क्वेश्चन भी कर रहे हैं और जो भी अभ्यास प्रश्न है वो भी कर रहे हैं, मतलब कुछ भी नहीं छोड़ रहे हैं। तो देखो, इन तीनों में से कोई भी एक क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा, तो आपको ध्यान से रखना है। सबसे पहला जो है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो क्योंकि ये दैनिक जीवन से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। तो इसमें क्या हमें दिया गया है वो समझ लो। इसमें इन्होंने पूछा है कि पीतल के बर्तन हो या फिर तांबे के बर्तन हो। पीतल के बर्तन आपने देखे होंगे और तांबे के बर्तन। पीतल एक मिश्र धातु है जो तांबे एवं जिंक से मिलकर बनता है। मैं आपको इसकी ट्रिक बताता हूँ। पीतल की जो मिश्र धातु है उसकी ट्रिक है पिताजी। ये मेरे सर ने मुझे बताई हुई थी। तो पिताजी जो होती है उसमें समझो क्या है कि पी से हो गया पीतल, तो पीतल मिश्र धातु में कौन कौन सी धातुएं मिलकर बन, कौन कौन सी धातुओं से मिलकर पीतल बना है, तो ता और जी। ता मतलब तांबा, ठीक है, और जी मतलब जिंक। ऐसा थोड़ा सा याद करने के लिए। तो तांबा और जिंक को यदि निश्चित अनुपात में मिला दिया जाए तो वो पीतल जैसी मिश्र धातु का निर्माण करता है। अब पीतल धातु आपने कहाँ देखी होगी?
हमारे जो घरों में पुराने बर्तन होते हैं, आप अपने घर के सदस्यों से पूछ सकते हैं कि पीतल के बर्तन कौन है, तो वो आपको बता देंगे कि ये पीतल के बर्तन है। पीतल के गिलास होते थे, तांबे के भी गिलास होते थे, कोपर वगैरह होते हैं, ठीक है, तांबे के तो और पीतल के भी होते हैं। तो आपको पीतल और तांबा जो है वो दिख जाएगा अपने आसपास। आप इंटरनेट पर सर्च कर सकते हैं पीतल और तांबा के बर्तन, तो आपको मिल जाएंगे, तो वहाँ पे भी आप थोड़ा सा समझ पाओगे। तो ये जो पीतल और तांबे के बर्तन होते हैं, मान लेते हैं कि यहाँ पे हमने एक बर्तन ले लिया, जैसे एक गिलास ले लिया, ये देखो ध्यान से समझते जाना, ये हमने एक मान लेते हैं कि एक गिलास है, ठीक है। अब इस गिलास में कोई खट्टा पदार्थ भरा है, जैसे दही मान लो, दही खट्टा पदार्थ है ना, तो इसको यहाँ पे समझो फिर से, जैसे ये एक पीतल का या तांबे का गिलास है, ठीक है। अब इसमें आपने यहाँ तक कोई खट्टा पदार्थ रख दिया, जो कि हम दही ही मानेंगे क्योंकि क्वेश्चन में दही लिखा है। तो इसमें हमने क्या भर दिया, दही। दही क्या है, एक स्वाद में खट्टा होता है तो ये अम्ल है, ठीक है। तो दही क्या है, अम्ल है। और दही किसके संपर्क में है, ये गिलास के। और गिलास किस चीज़ का बना है, गिलास बना है पीतल का या फिर तांबे का, ठीक है, या है पीतल का या फिर तांबे का। और पीतल और तांबा दोनों क्या है, धातु है। दोनों क्या है, धातु। इस चीज को समझो। और दही क्या है, अम्ल है। तो हम लोगों ने रिएक्शन देखी है कि जब धातु अम्ल के संपर्क में आती है, धातु क्या होती है, अम्ल के संपर्क में आएगी, मतलब पीतल या तांबा दही के संपर्क में आएगा, क्योंकि पीतल तांबा क्या है, धातु है। तो जब धातु अम्ल के संपर्क में आती है तो लवण बना लेती है, विषाक्त लवण, जहरीला। विषाक्त मतलब क्या होता है, जहरीला लवण, और साथ में बनती है हाइड्रोजन गैस। तो ये जो लवण बना हुआ है ये कैसा है, जहरीला या विषाक्त बोलते हैं इसको। तो ये विषाक्त या जहरीला हमारे लिए, मतलब अपने शरीर के लिए कैसा है, जहरीला है, मतलब हानिकारक है। इसलिए खट्टे पदार्थों को कभी भी पीतल या तांबे के बर्तन में ना रखो। तो आपको इसका आंसर कैसे लिखना है, आप कई तरीके से लिख सकते हो। जैसे पहले लैंग्वेज आप ये बना सकते हो कि पीतल और तांबा दोनों धातु हैं, जब ये दही अर्थात अम्ल के संपर्क में आते हैं तो लवण बना लेते हैं, जो विषाक्त होता है, अर्थात स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। इसलिए क्वेश्चन मिला देना आप, पीतल एवं तांबे के बर्तनों में दही एवं खट्टे पदार्थ नहीं रखने चाहिए। क्यों हटा देना, ठीक है, नहीं रखने चाहिए। तो किसमें रखने चाहिए, फिर मैं आपको चित्र के माध्यम से बताऊंगा कि मिट्टी के बर्तनों में, चीनी मिट्टी के बर्तनों में हम दही और बाकी खट्टे पदार्थों को रख सकते हैं, क्योंकि ये मिट्टी के प्रति सक्रिय नहीं है और ये आराम से रखा रहेगा और ये खाने योग्य रहेगा। तो आप कभी भी घर में यदि पीतल या तांबे के बर्तनों में दही रखा है तो आप उसको मना करोगे, क्योंकि आपको मालूम चल गया कि उससे क्या होता है, लवण बनता है जो कि विषाक्त होता है। तो इसका आंसर आप, मैं आपको अपने नोट से दिखा देता हूँ कि कैसे लिखना है। देखो, ये हमारी सीरीज का आठवां क्वेश्चन है, तो ये पूरा आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो या फिर टेलीग्राम चैनल पर मैं पीडीएफ इसकी लिंक डाल दूंगा। इसमें क्या लिखना है आंसर, क्योंकि पीतल और तांबा दोनों ही क्या हैं, धातुएं हैं। देखो अभी अभी समझा है ना कि पीतल है और तांबा दोनों क्या है, धातुएं हैं, जबकि दही और सभी खट्टे पदार्थ क्या हैं, अम्ल हैं। आता है अम्ल धातु से क्रिया करके क्या बना लेते हैं, लवण बना लेते हैं, जो कैसे होते हैं, विषाक्त होते हैं, यानी जहरीले होते हैं, अर्थात स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं। इसलिए धातु प्लस अम्ल, लवण और हाइड्रोजन बनाएंगे। ये वाली रिएक्शन लिख देना, आपका एक भी अंक नहीं कटेगा, एक दो नंबर में आएगा तो आराम से आपको दो नंबर मिल जाएंगे। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो अच्छे से नोट कर लेना इसको, बिल्कुल भी लापरवाही मत करना, ठीक है। नोट्स बनाते चलो, अभी से पढ़ोगे तब जाके इंटेलिजेंट बनोगे, और जब आपकी स्कूल लगने लगेंगे तब आप वहाँ पे अपना होमवर्क पूरा कर पाओगे। और अपने दोस्तों को भी बता देना कि बने बनाए नोट्स के साथ में हम लोग पढ़ते हैं, तो आपका कहीं भी टाइम कोई वेस्ट नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा कि आपने वीडियो बस देख लिया लेकिन नोट्स का आता पता नहीं है, है ना। तो इसलिए आपको कंप्लीट यहाँ पे पढ़ने को मिलेगा। अब जो दूसरा क्वेश्चन है ये पहले क्वेश्चन से ही जुड़ा हुआ है। देखो क्या लिखा है, धातु के साथ अम्ल की क्रिया होने पर, अभी धातु के साथ अम्ल की क्रिया हुई थी कि नहीं हुई थी, तांबा और कॉपर की दही के साथ, वो अम्ल है। तो इसमें लिखा है कि कौन सी गैस निकलती है। तो अभी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ जो मैंने अभी समझाया। ये देखो, धातु की, ये दही वाले क्वेश्चन में हमने समझा क्या था, थोड़ा सा दिमाग भी चलाना है कि धातु के साथ किसकी क्रिया हुई थी, अम्ल की, तो क्या बना था, लवण। अब इसमें देखो क्या लिखा है कि धातु के साथ अम्ल की अभिक्रिया होने पर सामान्यतः कौन सी गैस निकलती है। तो बताओ कौन सी गैस निकलती थी, हाइड्रोजन गैस। अब हाइड्रोजन गैस तो निकलती है, लेकिन हम इसका जो है एक उदाहरण के द्वारा समझाइए कि इस गैस की उपस्थिति की जांच आप कैसे करोगे। तो इस गैस की उपस्थिति की जांच हम कैसे करते हैं, तो देखो इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे समझाऊंगा चित्र के माध्यम से, ध्यान से समझना।
सबसे पहले मैं एक यहाँ पे परख नली बनाऊंगा। ये देखो, अब इसके अंदर कोई अम्ल भरना है तो कोई भी अम्ल भर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे H two S O four इस बार भर लेता हूँ। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि ये H two S O four हमने अम्ल के तौर पर लिया है। तो हमें अम्ल की क्रिया धातु से करानी है तो एक धातु भी लेनी पड़ेगी। तो हम यहाँ पे जिंक के टुकड़े ले लेते हैं, ठीक है। ये मान लो ये हमने इसके अंदर जिंक के कुछ टुकड़े डाल दिए। ओके, ये किसके टुकड़े हैं? जिंक के। तो यहाँ पे आप लिख देना जिंक के टुकड़े, ठीक है। क्वेश्चन क्या है कि जब धातु के साथ अम्ल की क्रिया होती है तो कौन सी गैस बनती है और उसका पता कैसे चलता है? तो देखो ऐसे होता है प्रयोगशाला में। अब इस परख नली को साधने के लिए एक स्टैंड लगा देंगे, नहीं तो ये गिर जाएगी। तो स्टैंड कैसे लगाओगे? सिंपल सी बात है। इसको देखो यहाँ पे एक ऐसी दो लाइन खींच लेना, फिर ऐसी दो लाइन खींच देना। अब इसमें हम दो नली डालेंगे, एक अम्ल डालने के लिए, एक गैस निकलने के लिए। ये देखो इस तरीके से आपको कर लेना है। यहाँ से अम्ल डालेंगे और यहाँ से रिएक्शन के बाद जो गैस निकली, बाकी पूरी नली बंद है। ये ना बाहर से अंदर कुछ आ सकता है, ना अंदर से बाहर कुछ जा सकता है, जो भी जाएगा नली के माध्यम से जाएगा। अब इसको हम साबुन के पानी में डुबो देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे साबुन का पानी बना लेते हैं और इस तरीके से बीकर बना देना और इसमें साबुन का पानी है ये लिख लेना। ये हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, बस यहाँ पे क्वेश्चन के आधार पर पढ़ रहे हैं। तो जब रिएक्शन होगी तो देखो क्या होगी कि जिंक की क्रिया अम्ल के साथ हो रही है, मतलब H two S O four के साथ में हो रही है। तो जिंक जो है एस ओ फोर को ले जाएगा, तो Z N S O four बन जाएगा और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस अलग हो जाएगी। तो देखो ये बन गई ना हाइड्रोजन गैस। तो हाइड्रोजन गैस जब बनती है तो वो यहाँ से चल के ऐसे ऐसे आती आती यहाँ से आएगी। देखो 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 ये आ रही है ना, यहाँ पे साबुन के पानी में डुब पड़ जाएगी। और जैसे ही साबुन के पानी में ये आएगी तो यहाँ से बुलबुले बनेंगे, साबुन के पानी के गोले बनेंगे जो आपने बचपन में खेले हैं ना, इस तरीके से। तो हाइड्रोजन एक ज्वलनशील गैस है, अत्यंत ज्वलनशील गैस है। तो अगर इसके पास कोई जलती हुई मोमबत्ती लेकर आएंगे, ऐसे जलती हुई मोमबत्ती लेकर आया अगर कोई, तो इतनी ज्वलनशील है कि इतने फटाक से जलती है कि फट की आवाज़ आती है, फट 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 इस तरीके से आवाज़ आती है। तो जिसके कारण पता चलता है कि यार इसमें कौन सी गैस होगी, हाइड्रोजन। नहीं तो हाइड्रोजन गैस दिखती थोड़ी है कि उसमें एच टू एच टू दिखा मिलेगा हमें, यहाँ पे लिखा मिलेगा, नहीं, ऐसा तो नहीं होता। तो उसको चेक करने के लिए साइंटिस्ट लोग कहते हैं कि अगर हम इसके पास जलती हुई मोमबत्ती लेकर आते हैं और आप यदि लैब में प्रयोग करोगे, आपकी स्कूल में लैब होगी, तो उसमें फट फट की आवाज़ आएगी। तो इससे पता चल जाता है कि वो हाइड्रोजन गैस ही है। और जो हमारा क्वेश्चन है वो हमसे क्या कह रहा है उसको देख लो ध्यान से ज़रा।
देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जब धातु के साथ अम्ल की अभिक्रिया होती है, धातु मतलब कौन? देखो यहाँ पे धातु मतलब कौन? जिंक, और अम्ल मतलब कौन? H two S O four. तो धातु के साथ जब अम्ल की क्रिया होती है, समझना क्वेश्चन को, धातु के साथ जब अम्ल की क्रिया होती है तो सामान्यतः कौन सी गैस निकलती है? देखो धातु के साथ जब अम्ल की क्रिया होती है तो कौन सी गैस निकलती है? हाइड्रोजन गैस। लेकिन इसमें क्वेश्चन में क्या बताया कि कौन सी गैस निकलती है, एक उदाहरण के द्वारा समझाइए कि इस गैस की उपस्थिति, इस गैस की उपस्थिति की जांच आप कैसे करोगे। देखो उदाहरण तो हमने यही ले लिया, उदाहरण के द्वारा समझा भी दिया। अब इस गैस की उपस्थिति का पता कैसे करते हो? मोमबत्ती जला के। तो आप लिख देना कि अगर इसके पास जलती हुई मोमबत्ती लाएंगे तो फटफट की ध्वनि के साथ ये जलती है। तो देखो इसका आंसर कैसे लिखना है मैं आपको नोट्स दिखा देता हूँ, देखना ध्यान से। ये देख लो आप कि धातु के साथ जब अम्ल की अभिक्रिया होने पर प्राय हाइड्रोजन गैस निकलती है। देखो एग्जाम्पल लिखा पड़ा है कि जिंक जो है H two S O four के साथ रिएक्ट करता है तो Z N S O four बन जाएगा और ये हाइड्रोजन गैस निकल जाएगी। अब देखो हाइड्रोजन गैस निकली है, लेकिन इसका जो है उदाहरण हो गया, लेकिन इसकी पहचान कैसे करोगे कि जब हम जलती हुई मोमबत्ती इस गैस के पास लाते हैं, जो यहाँ देखो ये हाइड्रोजन गैस बनी थी ना, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। ये देखो हाइड्रोजन गैस बनी। अब इसको यहाँ पे जो है इसके पास यदि हम मोमबत्ती लेकर आते हैं, ये देखो मोमबत्ती लेकर आए तो ये फटफट की ध्वनि के साथ क्या होने लगती है, जलने लगती है, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं नोट्स में। ये देखो कि जब हम जलती हुई मोमबत्ती इस गैस के पास लाते हैं तो फटफट की ध्वनि के साथ जलने लगती है। तो फटफट की जो ध्वनि है उसी से पता चल जाता है कि हाँ यार ये हाइड्रोजन गैस है। तो इतना आपको आंसर लिखना है, और आप चाहें तो ये वाला चित्र भी यदि आप चाहें तो बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। परख नली लेना, ये आपकी बुक में बना हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा चित्र है। ये देख लो ये वाला चित्र है, यहाँ पे हाइड्रोजन गैस ऐसी आई है और इसमें मोमबत्ती लेकर आए तो फटफट की आवाज़ आने लगी। तो ये आपका आंसर, ये वाला चित्र भी आप चाहो तो बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद यदि हम इसका तीसरा क्वेश्चन लें तो इसमें देखो क्या लिखा है कि कोई धातु यौगिक ए तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है तो बुदबुदाहट उत्पन्न होती है। इससे उत्पन्न गैस जलती हुई मोमबत्ती को बुझा देती है। तो देखो मोमबत्ती को कौन बुझा सकता है? जिस जो आग बुझा सकता है वही तो मोमबत्ती को बुझाएगा। और यदि उत्पन्न यौगिकों में से कैल्शियम क्लोराइड है, मतलब जो बन रहा है एक तो मोमबत्ती को बुझा देता है और दूसरा क्या करता है, कैल्शियम क्लोराइड है, कैल्शियम क्लोराइड ऐसे होता है। तो इस अभिक्रिया के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण, देखो मोमबत्ती को कौन बुझा सकता है, तो याद रखो ऑक्सीजन जलाता है और कार्बन डाइऑक्साइड बुझाता है। ऑक्सीजन जलने में सहायक है लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड जलने में सहायक नहीं है, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड ही है। इसे हम इसका इस्तेमाल अग्निशामक में भी करते हैं।
ठीक है, मतलब आग को बुझाने के लिए भी करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग। तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है और कैल्शियम क्लोराइड, ये दो उत्पाद किसमें बनते हैं? तो कैल्शियम है इसमें और यहाँ पे कार्बन भी है, तो कैल्शियम कार्बन में कैल्शियम कार्बोनेट यौगिक होना चाहिए। तो ये आप एग्जाम में दिमाग लगा लेना कि हाँ इसमें कैल्शियम कार्बोनेट होना चाहिए। और साथ में अब अगर हम ध्यान से देखें तो कैल्शियम कार्बोनेट के साथ साथ यहाँ पे क्लोरीन भी है, क्लोरीन भी है कि नहीं है बताओ, है ना? तो क्लोरीन भी है, मतलब ये है कि तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करेगा, तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यहाँ पे आपको बनाना पड़ेगा। लेकिन क्लोरीन दो हैं तो बैलेंस कर लो इसको, दो क्लोरीन है तो दो यहाँ पे बना लो, मतलब यहाँ तो लिख नहीं सकते तो यहाँ पे दो क्लोरीन कर लो। तो कैल्शियम कार्बोनेट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, दो एच बचा है और एक ऑक्सीजन बचा है, क्योंकि सी ओ टू है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे सी ओ थ्री है, तो दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन जल बना लेंगे, तो यहाँ पे प्लस में क्या कर लोगे एच टू। तो ये संतुलित रासायनिक समीकरण आप लिख पाओगे। ठीक है, तो इसको समझ में नहीं आया तो दोबारा से समझ लो। यदि कोई यौगिक तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ क्रिया करता है तो बुदबुदाहट उत्पन्न होती है, जिसमें उत्पन्न गैस जलती हुई मोमबत्ती को बुझा देती है। तो तीर का चिन्ह लगा लेना, बुझा देती है मतलब कार्बन डाइऑक्साइड होगी। ठीक है, यदि उत्पन्न यौगिक में कैल्शियम क्लोराइड है तो कैल्शियम क्लोराइड से आपको याद आएगा कि सी ए सी एल टू बनेगा, तो कैल्शियम और कार्बन डाइऑक्साइड जिसमें बनता है वो तो कैल्शियम कार्बोनेट ही हो सकता है, तो यहाँ पर जाके लिख लो कि वो कैल्शियम कार्बोनेट है। साथ में आप दो सी एल देखकर या क्वेश्चन देख के कि तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है तो तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल यहाँ पे बना लोगे, लेकिन दो क्लोरीन यहाँ पे हैं तो दो का गुणा कर लोगे तो दो एच हो गया और एक ऑक्सीजन यहाँ से इसको मिल जाएगा क्योंकि सी ओ टू है केवल, कैल्शियम तो कैल्शियम बैलेंस है दोनों तरफ, देखो आप, तो एक ऑक्सीजन यहाँ से मिला और दो एच ये है तो एच टू ओ बन जाएगा। ऐसे बहुत ही सरल है। ठीक है, बैलेंस करना तो हमने पहले भी देख लिया है। तो अब ये तीनों के तीनों क्वेश्चन आप अच्छे से कर पाओगे। इसका जो आंसर है तीसरे का वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो आंसर है C A C O three plus two S C L C A C L two H two O C O two. ठीक है, कहीं भी लिख सकते हैं, सी ओ टू बीच में भी लिख सकते हैं, सी ओ टू यहाँ पे आगे पीछे कहीं भी, लेकिन होना चाहिए। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। ठीक है, तो आपने तीनों के स्क्रीनशॉट तो ले ही लिए होंगे तीनों आंसर के। अब उसको फटाफट से नोट्स में कर लो और उसको समझ के आधार पर याद करना शुरू कर दो ताकि एग्जाम में बहुत अच्छे अंक लेकर आओ। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। और टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाओ, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी आपको या फिर अबाउट सेक्शन में मिल जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन होना मत भूलो, क्योंकि उसमें पीडीएफ के साथ में जो नोट्स आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ वो वहाँ पे मैं अपलोड कर दूँगा। तो चैप्टर टू के आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे। तो उम्मीद है कि आप अच्छे से पढ़ाई करते रहेंगे और जो भी आपके डाउट है या जो भी आपको लगता है कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताओ, और ये तरीका आपको कैसा लगा पढ़ने का ये भी मुझे बता देना। ठीक है, तो थैंक यू बच्चों, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।